देखिए Conservative force क्या होता है। Conservative force, आप जब कोई वर्क करते हैं तो दो तरीके से यहाँ पर वर्क को हम डिफाइन करेंगे। नहीं, डिफाइन तो एक ही तरीके होता है, work is equal to force into displacement in the direction of force, ठीक है। लेकिन मान लिया आप सड़क से जा रहे हैं साइकिल से, साइकिल से ही जाओ, स्कूटी से ताकत नहीं लगेगी, आपको नहीं लगेगा कितनी ताकत लग रही है। तो अगर आप इस रास्ते से जाते हैं या स-, रास्ता चेंज करते हैं और सड़क थोड़ा सा खुरदुरी है तो आपको ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा। अगर आप ज़्यादा लंबा रास्ता तय करोगे तो आप शॉर्टकट चलने की कोशिश करोगे। यानी कि आ-, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाने में किया गया वर्क दो रास्तों में अलग-अलग होगा ना, ठीक है। यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने में किया गया वर्क रास्ते पर डिपेंड कर रहा है। ऐसे फोर्स को हम नॉन कंजर्वेटिव कहते हैं, ठीक है। और Conservative force वो होता है जिसके द्वारा किया गया वर्क रास्ते पर डिपेंड नहीं करता, वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन पर डिपेंड करता है। यानी यहाँ और यहाँ पर डिपेंड करेगा, आप चाहे जिस रास्ते से वहाँ पर पहुँचिए, ठीक है। तो ये कहलाता है Conservative force. तो थोड़ा डेफिनेशन लिखिए, a force is said to be conservative, a force is said to be conservative if the work, if the work done by the force or against the force, work done by the force or against the force in moving a body, in moving a body, in moving a body depends only, depends only upon the initial and final position of the body, upon the initial and final position of the body, initial and final position of the body, and is independent, and is independent of the path followed, independent of the path followed between the initial and final position, between the initial and final position, यानी पाथ पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है। एग्जाम्पल लिखिए, gravitational force, magnetic force, electrostatic force या electric force are conservative, are conservative, ये कंजर्वेटिव होते हैं, ठीक है। अब हम gravitation force का एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं और हम प्रूफ करने जा रहे हैं कि इसके द्वारा किया गया वर्क पाथ पर डिपेंड नहीं करता, ठीक है। अब एक हेडिंग डाल दीजिएगा, prove that gravitational force is a conservative force, prove that gravitational force is the conservative force. अब ग्रेविटेशनल फोर्स Conservative force होता है, उसको हम प्रूफ करने जा रहे हैं। कैसे प्रूफ करेंगे? हम एक बॉडी को एक पॉइंट ए से लेकर के बी तक लेके जा रहे हैं, ठीक है, एच हाइट तक। तरीका, एक तरीका हम डायरेक्ट एच हाइट पर ले जाएँगे, एक तरीका हम एक स्लोप बनाएँगे ऐसे एच हाइट तक ले जाएँगे, एक तरीका हम जीना जो हमारे घर में होता है उससे हम ले जाएँगे, एक तरीका होता है उबड़ खाबड़ रास्ते से लेकर जाएँगे। और सभी रास्तों से किया गया वर्क किस पर डिपेंड करेगा, मतलब सेम आना चाहिए ना। तो हेडिंग डाली ना कि प्रूव that Conservative force है gravitation force. तो लिखिए, let a body of mass m, let a body of mass m, mass m is, is taken from point A to point B, from point A to point B या from position A to position B, जो भी आप लिखना चाहें, of height h under gravity, under gravity by different paths, by different paths. अब देखिए हम पाथ नंबर वन लेके चल रहे हैं, पाथ नंबर वन हम बॉडी को क्या करेंगे कि डायरेक्टली एच हाइट पर रेज करेंगे, ठीक है। इसी डायरेक्टली रेज या it is vertically raised upward, directly ये अपवर्ड में रेज किया जाए, समझिएगा। जैसे हमने क्या किया, एक पॉइंट ए था और कहाँ पे ले जाना है, बी पॉइंट पर, क्या हाइट है, एच, और ऊपर ले जाने में कितना वर्क करना पड़ा ये निकालना, निकालना है। तो यानी बॉडी ऊपर की ओर जा रही है, तो वर्क डन कितना होगा, वर्क डन। अब बताइए, इसको हम डब्ल्यू वन मान लेते हैं। अगर आप यहाँ से यहाँ तक जाओगे तो कितना आपको फोर्स लगाना पड़ेगा और क्यों फोर्स लगाना पड़ेगा? यहाँ से यहाँ तक जाने में आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा कम से कम, और क्यों फोर्स लगाना पड़ेगा?
अब वो आप कहेंगे अजीब आदमी यार, अब जाएँगे तो फोर्स तो लगाना पड़ेगा ना। क्यों?
Sir gravity के
क्योंकि ग्रेविटी हमको किधर की ओर खींच रही है? नीचे की ओर। किस फोर्स से?
gravitation
एम जी फोर्स से। तो या तो देखिए दो तरीके हैं, अगर एम जी के बराबर ही हम फोर्स लगा दें ऊपर की तरफ तो नेट फोर्स कितना हो गया? जीरो। और नेट फोर्स जीरो होता है तो क्या बॉडी नहीं चलती? दो नियम है, अगर बॉडी नहीं चल रही है तो नहीं चलेगी, जब नेट फोर्स जीरो है। अगर बॉडी चल दी है तो चलती रहेगी, यही होता है ना। न्यूटन साहब ने क्या कहा कि अगर कोई बॉडी रखी हुई है तो रखी रहेगी, जब अगर चल रही है तो चलती रहेगी, जब तक कि उस पर कोई भी हम नेट फोर्स ना लगाएँ या एक्सटर्नल फोर्स ना लगाएँ। तो हम ऊपर की ओर कितना फोर्स लगा रहे हैं? एम जी। तो हमने वर्क कितना किया? हमने लगाया फोर्स एम जी, यानी जब हम इसको, हमने इसको चला दिया ना तो बॉडी चल दी। अब चल दी तो उसको कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाए रखने के लिए हमको उस पर कम से कम इतना फोर्स लगाना पड़ेगा जो उसको रोक रहा है। कौन रोक रहा है? एम जी। तो हमने कितना लगा दिया? एम जी। तो एम जी इंटू एच, ये पहला इक्वेशन हो गया, ठीक है। तो पहले रास्ते से हम ए से बी पहुंच गए और हमने देखा हमको कितना वर्क करना पड़े, करना पड़ेगा एम जी एच, ठीक है। चलिए पहले रास्ते में पहुंचिए। अब मैं दूसरा रास्ता लेता हूँ, आपको छत पे जाना है, ठीक है। अब एक हो गया, दीवार के नीचे खड़े हुए और स्पाइडरमैन तरह चढ़ गए, ये पहला वाला स्पाइडरमैन हो गया। दूसरा रास्ता है कि हमने क्या किया, ये हमको जाना था ए से लेकर के बी तक जाना था, कितनी हाइट? एच हाइट, और आपने एक स्लोप के जरिए जाना शुरू किया। ये स्लोप, ये वाला स्लोप कितना एंगल पे झुका हुआ है? थीटा। तो के पाथ नंबर टू लिखिए, the body is taken, the body is taken along a smooth path या स्मूथ इंक्लाइंड प्लेन, पाथ नहीं लिखिए, smooth inclined plane C B. Smooth इसलिए लिखा कि फ्रिक्शन गड़बड़ ना करे, क्योंकि डायरेक्ट वाले में फ्रिक्शन आपने लिया नहीं। तो body is taken along the smooth inclined plane C B of height H. अब देखो ध्यान से, सावधान। अब बॉडी पे फोर्स कितना लग रहा है पहले तो देखा जाए। जब हमने बॉडी को यहाँ पर रखा तो बॉडी का जो वेट होगा वो वर्टिकली डाउनवर्ड काम करेगा एम जी, ठीक, और प्लेन पर जो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स काम करेगा वो प्लेन के नॉर्मल लगेगा, प्लेन के परपेंडिकुलर, और ये एंगल कितना होगा? थीटा। तो एम जी का ये कंपोनेंट कितना होगा? एम जी कॉस थीटा, और एम जी का ये वाला कंपोनेंट कितना होगा? M G sine theta. Actually आपको ऊपर चढ़ने से कौन रोक रहा है?
भाई यही तो आपको घसीटा नीचे की तरफ, तो अगर आपको चढ़ना चाहते हैं तो आपको कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, एम जी साइन थीटा के बराबर, यानी इसके बराबर आपको यहाँ पर फोर्स ऊपर की ओर एफ अप्लाई करना पड़ेगा। नहीं समझे? अगर इसके बराबर अप्लाई करोगे तो नेट फोर्स कितना होगा, जीरो। हमने कहा नेट फोर्स जीरो होने का मतलब या तो बॉडी रुकी हुई है तो नहीं चलेगी, और चल दी है तो वो कांस्टेंट वेलोसिटी चलती रहेगी, ठीक है। तो वर्क डन कितना हुआ, वर्क डन, वर्क डन हमने माना डब्ल्यू टू क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स कितना है एफ, डिस्प्लेसमेंट कितना है, सी से बी तक जा रहे हो ना, सी इंटू बी। अब देखिए एफ की वैल्यू क्या है, एम जी साइन थीटा और into C into C into B नहीं सॉरी सी बी, तो is equal to M G. यहाँ पर साइन थीटा की वैल्यू क्या निकलेगी, A B upon C B. अगर साइन थीटा इस ट्रायंगल में निकालेंगे कितना आएगा, A B upon C B into C B, C B C B, C B I ले गई, और ए बी की हाइट कितनी है, एम जी एच, ये वर्क एम जी एच आ गया। क्या आप उसी रास्ते से गए थे जिस रास्ते में पहले से गए थे? रास्ता चेंज कर दिया ना, हाइट एच ही थी, मतलब पहुँचे आप उसी पॉइंट पे, रास्ता चेंज था लेकिन वर्क डन कैसा है, सेम हो गया ना। नोट करिए। तीसरा रास्ता देखिए, तीसरा रास्ता आपने क्या किया, पाथ थ्री, कि बॉडी को आप ले तो एच हाइट पे गए, नहीं छत पे ही गए, लेकिन अब स्टेयर केस ले लिया, ठीक है। तो let the body is taken, let the body is taken to height, लिखिए भाई, हम थोड़े लिखेंगे, हमारी राइटिंग गंदी से नहीं लिखते हैं। Let the body is taken to height S through the staircase, through the staircase, staircase कहते हैं ना, जीने जीने क्या कहता है, स्टेयरकेस। अब स्टेयरकेस बड़ा गंदा बनेगा लेकिन अब ठीक है, हम बॉडी को पहुंचा तो देंगे ही, ठीक ही है। अब देखिए हमने एक मान लिया, ये वैसे तो सबकी अलग-अलग स्टेप दिख रहे हैं लेकिन सबकी हाइट सेम है। हमने कहा सपोज करिएगा हर एक, हर एक स्टेप की हाइट कितनी है एच वन और चौड़ाई कितनी है एक्स, नहीं समझे, और कितने स्टेप्स हैं एन। तो लिखिए let the height of each step is H one, the height of each step, step कहते हैं ना, is H one and width या horizontal width is x, horizontal width is x and there are n number of steps, there are n number of steps. अब देखो ध्यान से, सावधान, मैं पहले एक स्टेप चलता हूं, एच वन हाइट आपको चलना है तो कितना वर्क करना पड़ेगा, हाँ, work done in raising the body, the body through height H one, through height H one, that is M G H one. अब देखिए जीने पे चढ़े, अब घर का जीना अलग की बात है कि पैर रखो पे अगला रखो, लेकिन अगर किसी मॉल में जाओ तो आप चढ़ेंगे फिर थोड़ा आगे बढ़ेंगे, फिर चढ़ेंगे फिर आगे बढ़ेंगे, चढ़ना भी होता है ना। अब देखिए यहाँ पहुँच गए ना आप, अब आपको इधर चलना पड़ेगा, यहाँ से यहाँ तक कितना वर्क होगा, ये डिस्टेंस कवर करने में कितना वर्क होगा, work done, work done in moving distance x, moving horizontal distance x, horizontal distance x कितना होगा, जीरो। क्यों भाई, जब आप ये सिस्टम पहुँच गए तो आपका वेट किधर काम कर रहा है और आपका डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है, इधर की ओर, तो आपके डिस्प्लेसमेंट और आपके वेट के बीच कितना एंगल है, 90, तो वर्क डन जीरो हो गया, ठीक है। अच्छा, फिर अगला स्टेप चढ़ेंगे, फिर कितना वर्क करेंगे, एच वन, फिर यहाँ जीरो, फिर एम जी एच वन। इस प्रकार से अगर total work done in raising the body height H, तो उसमें कितने स्टेप्स हैं, तो एन टाइम्स कर दें। Total work done, total work done in raising the body through height H, through height H by N steps. तो टोटल वर्क डन हमने डब्ल्यू थ्री मान लिया, जो डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू मान चुके थे ना पहले वाले में, और यहाँ जो एक स्टेप में आपने वर्क किया है एम जी एच वन, इसको एन टाइम्स कर दिया। अच्छा, एन इंटू एच वन क्या होगा, एच हो जाएगा ना, डब्ल्यू थ्री, इसको क्वेश्चन नंबर थ्री डाल दो। क्यों, आपने एन एच वन को क्या मान लिया है, एच। अब देखिए ये वर्क वही आ रहा है जो पहले दो केसेस में आया है, नोट करें। अगला केस ये है कि body is taken along zigzag path. अब जिगजैग पाथ मतलब भाई आप मान लिया वैष्णो देवी जा रहे हैं, तो अब भाई मंदिर तो हाइट पे है ना, दूर से दिख भी रहा है, तो क्या ऐसे आप चढ़ जाते हो? आपको पहाड़ दे तो पहाड़ तो ऐसे जिगजैग होता ना, कहीं सम-, समतल, कहीं थोड़ा उठा हुआ ऐसे होता है ना। तो अगर जिगजैग पाथ से जाएँगे तो क्या करेंगे, ये हमारा टारगेट है कि ए से लेकर के बी तक पहुँचना है, ठीक है, यानी कटरा ले-, से लेकर के त्रिकूट पर्वत पे जहाँ पर माता जी का दरबार है, तो ये हमने रास्ता अपना चुना, जिगजैग पाथ, ठीक है। तो अब क्या करेंगे इसमें, तो देखिए हम क्या करेंगे इसमें एक वेरी स्मॉल हाइट लेंगे डेल्टा एच, ठीक, और डेल्टा एच हाइट चढ़ेंगे, बाद में सिग्मा लगा देंगे, टोटल हाइट मिल जाएगी। तो वर्क डन या small work done, small work done in raising the body, raising the body through height delta H, तो क्या होगा, M G into delta H, ये वर्क डन हो गया। और जब टोटल वर्क डन निकालेंगे, देखिए ऐसे ही delta H, delta H, delta H, delta H height करते जाएँगे और पहुँच जाएँगे ऊपर। तो टोटल वर्क डन निकालेंगे, total work done, total work done, इसको डब्ल्यू फोर मान लें, सिग्मा लगा दें, M G into delta H. Sigma किसके ऊपर लगेगा, सिग्मा डेल्टा एच पे लगेगा। तो ये टोटल हाइट हो गई, नहीं हो गई, टोटल हाइट हो गई, तो यानी एम जी एच। ये क्वेश्चन नंबर फोर डाल दीजिए, पहुंचिए। तो आपने क्या देखा भाई कि भाई एच हाइट पर गए अलग अलग रास्ते से और आपने वर्क डन निकाला तो कितना आया, तो लिखिए by question one two three and four it is clear. ये कुछ जिगजैग पाथ, कुछ ज़्यादा जिगजैग नहीं तुम्हारा है, हाँ, बिल्कुल जब कुछ सांप जिगजैग चलते हैं, कुछ ज़्यादा ही जिगजैग कुछ चलते हैं। जो रेगिस-, रेगिस्तान का एक सांप होता है बड़ा जिगजैग चलता है। By question one two three four it is clear that work done against gravitational force, work done against gravitational force, gravitational force does not depend upon the path, does not depend upon the path, it depends only upon the initial and final position. It depends only upon the initial and final position. So it is a conservative force. So it is a conservative force. ठीक है, अब Conservative force के लिए कुछ पॉइंट्स भी नोट कर लीजिएगा। हमने कहा कि gravitation force वही है, मैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ये भी आपका कंजर्वेटिव है। ठीक है, मैग्नेटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक और कौन बचा, इलास्टिक। ये तो एक नोट लिख लीजिएगा, नोट नंबर पहले तो वन लिखिए, elastic force, elastic force, electrostatic force and magnetic force are also the examples of conservative force. Elastic force, magnetic force and electrostatic force are also the examples of conservative force. ये भी कंजर्वेटिव होते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट लिखिएगा, देखिए ध्यान से। अभी हम बॉडी को कहाँ से कहाँ ले गए थे, आपने ज़मीन से छत पे ले गए थे। छत पे ले जाने का तरीका, पहला स्पाइडरमैन तरह चले गए, दूसरा, हाँ वो जैसे एक तुलसीदास जी की कहानी है कि तुलसीदास जी अपनी पत्नी से बड़ा प्यार करते थे, तो पत्नी जी मैके चली गई तो तुलसीदास जी भी ऐसे ही चले गए, तो बाइक वाइक हो नहीं, पैदल ही चले गए। तो कैसे ऊपर जाए तो नहीं ऐसा तो कहानी है जो भी है, तो ऊपर से उधर से एक सांप लटक रहा था, तो इनको पत्नी से मिलने जल्दी थे तो सांप को पकड़ के लट चढ़ गए, पहुँच गए, हाय जानू मैं आ गया। तो उनकी पत्नी ने कहा कि भाई जितना मेरे शरीर से तुमको प्यार है, शरीर से ही प्यार है, अगर इतना भगवान राम से तुम्हें प्यार होता, बस इस शब्द को सुन करके वो वहीं से तत्काल उतर गए। उसके बाद संन्यास, संन्यासी बन गए और बहुत बड़े कवि भी हुए, और प्लस जो भी अब तो सब सबके सामने है, रामायण उन्होंने रामचरितमानस की रचना कर दी। तो वो किधर गए थे? स्ट्रेट, ये कंजर्वेटिव, ये स्ट्रेट स्पाइडरमैन तरह चढ़ गए थे। नहीं, इसके बाद दूसरा तरीका क्या होता है, जीने से एक स्लोप ऐसे लगा लिया, आप चढ़ गए। जैसे ट्रक वगैरह में कोई बॉडी चढ़ानी होती है तो एक ऐसे पटरा लगा दिया जा, जाता है और उसमें ढनका के चले आते हैं। एक आपने लैडर, वो लैडर कह रहे हैं, वो स्टेयर कैसे चले गए और एक जिग जैग पास से गए, ठीक है। दूसरी बात, अगर बॉडी Conservative force में जहाँ से चली है और चलते चलते वापस वहीं लौट के आ जाएगी तो नेट फोर्स, नेट वर्क कितना हो जाएगा? जीरो। तो नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, the work done by a conservative force, the work done by a conservative force, conservative force in moving a body through complete round trip is zero, through complete round trip is zero. अब देखिए एक यहाँ पर सेंट्रल फोर्स आता है, यानी अगर कोई बॉडी इस प्रकार से मूव करे कि उस पर लगने वाला फोर्स हमेशा एक पॉइंट की तरफ सेंटर्ड रहे, उसको सेंट्रल फोर्स कहते हैं। तो जितने सेंट्रल फोर्स होते हैं वो Conservative force होते हैं। अगला पॉइंट लिखिए, a central force is a conservative force, a central force is a conservative force. मतलब क्या हुआ, सेंट्रल फोर्स होता क्या है? <clears throat> अगर दो चार्जेस के बीच हम फोर्स निकालें तो हमेशा दो चार्जेस के बीच में लगेगा। अगर वो चार्जेस घुमाते जाओगे तो फोर्स भी चेंज होता रहेगा, मतलब उसकी डायरेक्शन चेंज होती रहेगी, लेकिन लगेगा हमेशा दोनों चार्जेस के बीच। तो हम कहेंगे एक चार्ज के पर लगने वाला जो फोर्स होगा वो हमेशा सेंट्रल रहेगा, हमेशा डायरेक्टेड रहेगा सेकंड चार्ज की तरफ। तो कैसा फोर्स है? सेंट्रल फोर्स है। अगर अर्थ सन के चारों ओर रोटेट करती है तो अर्थ और सन के बीच में एक gravitation force एक्ट करता है, उसकी डायरेक्शन हमेशा अर्थ और सन के बीच में लगती है, तरफ रहती है, तो सेंट्रल फोर्स है। तो लिखिए all the central force is conservative force.
Central force is a conservative force. तो ये तो हो गया Conservative force, समझ में आ गया। 90% नहीं आता है, केवल हल्का सा आएगा, प्रूफ नहीं आएगा। अब नेक्स्ट लिखिए non conservative force, non conservative force, non conservative, non नाक नहीं है ये, अब आप उस दिन बात नॉन वर्ड अजीब, नाक तो नहीं है, नॉन Conservative force. अगर नॉन Conservative force की हम बात करेंगे तो सिंपल सी बात, जो कंजर्वेटिव है उसी को रिवर्स कर दो। क्या हम डेफिनेशन देखेंगे कि जिसके द्वारा किया गया वर्क पाथ पे भी डिपेंड करेगा। तो लिखिए, a force is said to be non conservative, a force is said to be non conservative if the work done by the force, if the work done by the force और अगेंस्ट द force. देखिए जब बाय द force और अगेंस्ट द force की हम बात करते हैं, जरा समझिएगा, अभी ग्रेविटेशन में हम जा रहे थे ऊपर की तरफ तो हम अगेंस्ट जा रहे थे ना, अगर छत से हम छलांग लगा जाते तो, तो हम in the direction of force आ जाते, ठीक है, अलोंग द force आ जाते। If the work done by the force और against the force in moving a body, in moving a body from one position to other, in moving the body from one position to other depends upon the path, depends upon the path followed between the two position, depends upon the path followed between the two positions, path followed between the two positions, ठीक है। तो ये आपका नॉन कंजर्वेटिव होगा। एग्जाम्पल ले सकते हैं कि जैसे ग्रेविट, सॉरी ये इलास्टिक फोर्स, क्या बोल रहा हूँ, रुकिए रुकिए रुकिए, आपके चलने में आपके चलने का विरोध कौन करता है? फ्रिक्शन। तो frictional force is non conservative force, frictional force यहाँ पर नॉन कंजर्वेटिव होता है, ठीक है। जैसे viscous force is non conservative, viscous वैसे कोई उसमें कुछ होता नहीं, लेकिन पानी के अंदर अगर आप चल रहे हो तो पानी जो फोर्स लगाता है वो विस्कस फोर्स होता है, viscous force is non conservative. पानी के अंदर जो लेयर्स होती है ना, वो जो फोर्स लगाती है वो कैसा फोर्स होती है? Viscous, V I S C O U S, V I S C O U S होता है। क्या लिख रहे हो? Viscous force. बात होगी काहे की? एनर्जी की। एनर्जी क्या होता है भाई? आप बड़े एनर्जेटिक हैं, एनर्जेटिक हैं, कैसे मालूम किसी को? कैसे मालूम? आपकी वर्क करने की जो कैपेसिटी है, वो एनर्जेटिक आपको बनाती है, ठीक है। जैसे कोई बहुत जल्दी आप काम करते हैं, मार बड़ा एनर्जेटिक है, देखो यह काम कर दें वह काम कर देने से, और आपसे काम कहा गया आप मक्कारी कर रहे हो तो आप एनर्जेटिक नहीं कह, कहा जाएगा, ठीक है। ये हमारे इंडियंस कल्चर में भी आपस में जो नहीं भी पढ़े लिखे लोग थे, तो जब आप बहुत दौड़ दौड़ के काम करते तो यही कहते थे, बड़ा देखो फुर्तीला है, है ना, खूब काम करत है। तो यानी उनको मालूम था कि काम करना और फुर्तीले में रिलेशन होता है। ये वेस्टर्न वाले कब जाने, जब साइंस डेवलप हुई, और हम लोग पहले जानित रहे, यानी हमको साइंस पहले से आती थी, ठीक है। जैसे मास एनर्जी रिलेशन आपने पढ़ा, पढ़ा है ना, ई बराबर एम सी स्क्वायर, ये आइंस्टीन जब बताए तब बताए, हमारे पुराने लोग पहले बताते थे। अगर आप बहुत काम करते, दुबले पतले हैं और कोई रिश्तेदार आ गया तो कैसे बात करेगा, ये किसका लड़का है, अच्छा अयाज साहब का, अरे अयाज लड़का है यार, देखो बेचारा बड़ा दुबला है, बहुत काम करता है ना, बहुत काम करता है, बहुत दुबला होगा मतलब क्या होता है, दुबला होना होता मास कम हो गया, और काम करता है मतलब एनर्जी, तो इसका मतलब उनको मालूम था वर्क मास और एनर्जी में रिलेशन है, जो आइंस्टीन बाद में बताए थे। ऐसा होता नहीं होता है। और जैसे जो मोटा हो जाए काम ना करे तो क्या कहेंगे, देखा है खाए खाए मोट हो जा रहा है ना, काम ना, ऐसा ऐसा बोला जाता है ना। तो इसका मतलब मास एनर्जी में <laughs> रिलेशन होता है। नहीं हमारे यहाँ, हमारे यहाँ मतलब हम लोग जो ये जो साइंस वेस्टर्न वाले जब खोज किए, ये आइंस्टीन वाइंस्टीन जब पगला गए, तब जाके ई बराबर एम सी स्क्वायर निकाले। हमें यहाँ बैठे बैठे ही सब निकाल दें फार्मूला, कोई दिक्कत नहीं है। लिखिए energy, the energy of a body is defined as the capacity of doing work. The energy of the body is defined as its capacity of doing work. चूंकि एनर्जी वर्क ही है एक तरीके से, तो it is a scalar quantity, it is a scalar quantity. अब कैसे वर्क करें, वर्क करने का तरीका देखिए, आपने पिक्चरों में देखा होगा, एक कमरे में हीरोइन बंद है, बाहर हीरो है, दरवाज़ा बंद है, कमरे से धुआं निकल रहा है, तो हीरो चिल्लाता है ना, रेखा दरवाज़ा खोलो, रेखा तुम ऐसा नहीं कर सकती, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बिना, रेखा रेखा ऐसे करता है ना। वो दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है, खोल नहीं पाता, फिर कैसे खोलता है वो, कैसे तोड़ता है, बड़ी दूर से आता है दौड़ करके और धक्का मारता है और दरवाज़ा खुल जाता है। यानी उसने वर्क किया। ये वर्क किसकी वजह से हुआ, बिकॉज ऑफ इट्स मोशन। तो बॉडी के मोशन की वजह से जो वर्क करने की कैपेसिटी आई, उसको हम कौन सी एनर्जी कहते हैं, काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। दरवाज़ा तोड़ा, देखे, देखा अंदर से रेखा बीड़ी पी रही रही नहीं, मतलब वो अच्छा वही बेचारा उसने जो हास्य कलाकार होते हैं दरवाज़ा खोलते हैं, बेचारे को नहीं दीदी तुम ऐसा नहीं, दीदी दीदी धुआं निकल रहा था ना, और जैसे वो दौड़ के मारने को हुए वैसे दीदी ने दरवाज़ा खोल दिया। अब वो दौड़ते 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 उधर एक दरवाज़ा लगा है, उधर जाके छज्जे में लटक गए बेचारे, गिर के पड़े जा करके। नहीं ऐसा मतलब हीरो के साथ नहीं होता, अलग की बात है। तो नंबर वन लिखिए काइनेटिक एनर्जी।
नंबर वन है काइनेटिक एनर्जी, यानी वो दौड़ के उसने दरवाजे में लात मारी थी, दरवाज़ा खुल गया था। तो आप ये एग्जाम्पल तो लिखेंगे नहीं, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगी कि बॉडी के मोशन के कारण जो वर्क करने की कैपेसिटी होती है वो उसको हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। तो देखिए, the work done, the work done by the body by virtue of its motion, by virtue of its motion is called kinetic energy, is called kinetic energy. अब हम इसमें काइनेटिक एनर्जी निकालने जा रहे हैं। क्या करेंगे हम, एक बॉडी लेंगे, उसको हम या तो चला दें या तो रोक दें, दोनों बातें हैं, ठीक है। एक बॉडी लेंगे और इनिशियली उसको रेस्ट में रखेंगे और बाद में उसको हम एक फोर्स लगाएँगे और उसमें मोशन क्रिएट कर देंगे। मोशन क्रिएट करने मतलब उसके अंदर एक कैपेसिटी आ गई कार्य करने की, ठीक है। ऐसे कोई चीज़ तोड़नी होती है ना तो ऐसे बड़ी तेज जाके आप टक्कर करा देते हैं और बॉडी गिर जाती है, यानी कि आपने मोशन दिया तो उसके अंदर एक एनर्जी आ गई, ठीक है। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, let a body of mass m, let a body of mass m is at rest, is at rest. वो एट रेस्ट का मतलब क्या होता है, ब्रैकेट लिख सकते हैं कि इनिशियल वेलोसिटी उसकी क्या है, zero. After applying a constant force, after applying a constant force, after applying a constant force, constant को अंडरलाइन कर दीजिए, क्योंकि ये जो प्रूफ है वो कांस्टेंट फोर्स के लिए है। अगर फोर्स वेरिएबल हुआ तो ये प्रूफ वहाँ अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। अभी हमने एक प्रूफ अभी बाद में बात करेंगे। Constant force F, the body starts moving with acceleration a, the body starts moving with acceleration a. देखो हमको वर्क डन निकालना है तो अगली निकालना क्या है पहले हम ये समझ लें। हमको वर्क डन का मतलब फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट निकालना है, ठीक है। And S be the displacement, S be the displacement of the body. तो हमको फोर्स निकालना है और हमको क्या निकालना है, एस निकालना है। तो एफ इंटू एस निकल आए तो काम चल जाएगा। लेकिन आपके इसमें जब यू और वी लगाएँगे तो आप जानते हैं by equation v square is equal to क्या होगा, यू स्क्वायर प्लस, और आगे लिख दो and the final velocity of body is v, and final velocity of body is v. तो v square is equal to two A S हो जाएगा ना। अब देखो फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम ए होता है और इंटू एस होता है, तो ए इंटू एस आपके पास आ गया। अगर हम एम से मल्टीप्लाई कर दें तो एफ, एफ हो जाएगा। तो हमने क्या किया, दोनों तरफ एम से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया, M v square is equal to two into M A into S. Two इधर ले आओ, टू इधर हो गया, M V square, M A क्या हो गया, एफ इंटू एस, ये क्या हो गया, वर्क। तो वर्क क्या होगा, हाफ एम वी स्क्वायर। ये वर्क कैसे किया आपने, बिकॉज ऑफ द मोशन। भाई देखिए एक्चुअली में आपने फोर्स बॉडी पे लगाया था, बॉडी को आपने क्या दे दिया, वेलोसिटी दे दी, यानी आपने जो वर्क किया वो, वो कन्वर्ट कर दिया किस, किस रूप में, काइनेटिक एनर्जी के रूप में, ठीक है। तो यही आपकी काइनेटिक एनर्जी है, kinetic energy is equal to half M V square. ये प्रूफ है कांस्टेंट फोर्स के लिए, ठीक है। हमने एक प्रूफ कराया था, अभी एक स्टूडेंट था, ही इज फ्रॉम दिल्ली, अब कॉलेज का नाम नहीं बताएंगे क्योंकि अब वो चैनल में रिकॉर्ड हो रहा है तो गलत लगेगा एक स्कूल का नाम ले लें। तो स्टूडेंट को टीचर ने बताया कि ये तो बच्चों का प्रूफ है और ये नहीं चलेगा, दूसरा प्रूफ भी हम कराएंगे। उसको ये कहना चाहिए कि this proof is for the constant force, next proof is for the variable force. वो फोर्स वेरिएबल फोर्स के लिए था, ठीक है। तो हमने कहा नहीं, टीचर ने ध्यान से देखा, हम ये तो नहीं कहेंगे कि बेवकूफ़ है कि ये थोड़ी कहेंगे, उसने ध्यान से देखा नहीं होगा कि ये कांस्टेंट फोर्स के लिए है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वेरिएबल फोर्स के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट द नेक्स्ट क्लास।